जई स्वामिला राइन स्टुडेंट्स तोडे वी विल दू पैरेग्राफ राइटिंग बच्चो आज हम पैरेग्राफ राइटिंग करेंगे पैरेग्राफ राइटिंग अपके एक्जाम में एक पैरेग्राफ की टॉपिक आपको दी जाएगी आपको paragraph लिखना है 10 से 12 लाइन में आपको paragraph लिखना है 5 मार्क का paragraph होगा आपको paragraph की topic दी जाएगी आपको topic का नाम लिखकर एक छोटा सा 10 बारा लाइन का paragraph लिखना है 5 मार्क्स का होगा paragraph writing आज हम करेंगे paragraph writing तो यहाँ पर देखिए धियान से बचो मैं बता रही हूँ हमारे आज का paragraph का topic है My Favorite Festival My Favorite Festival paragraph का heading आप सबसे पहले लिखोगे paragraph का topic मैंने यह topic लिया है आपको समझाने के लिए सबसे पहले आप क्या लिखोगे paragraph का topic लिखोगे यहाँ पर My Favorite Festival My Favorite Festival उसके बाद आप एक छोटा सा paragraph लिखोगे 10-12 लाइन का paragraph आप लिखना topic के उपर सबसे पहले आप topic का नाम यहाँ पर लिखना उसके बाद आप paragraph स्टार्ट करना All of you write the topic's name first and then begin the paragraph write the paragraph in 10-12 lines 10-12 line में आप paragraph लिखेगा छोटा सा आपको जो topic दी गई होगी topic का नाम आप लिखेगा सबसे पहले उसके बाद आप paragraph स्टार्ट करिएगा 10-12 line में paragraph छोटा सा लिख कर complete कर देना आज का हमारे paragraph राइटिंग का topic है My Favorite Festival सबसे आपका पसंदिदा त्योहार My Favorite Festival Diwali is my favorite festival It is the festival of lights and is one of the biggest festivals celebrated in India We light candles and decorate our homes with rangoli Children burn firecrackers and enjoy with their friends We get long school holidays to celebrate Diwali Diwali is the most loved festival and we enjoy it very much तो बच्चों आज का हमारा topic है My Favorite Festival आपका सबसे फेवरेट पसंदिदा त्योहार यहाँ पर Diwali मैंने लिखा है Diwali is my favorite festival मुझे Diwali दीपावली का त्योहार बहुत जादा पसंद है Diwali is the festival of lights It is the festival of lights and one of the biggest festivals celebrated in India सबसे बढ़ा त्योहार है दीपो का त्योहार है दीपावली उस दिन हम दीप जलाते हैं और हमारे घरों को रंगोली से सजाते हैं छोटे छोटे बच्चे फटा के फोड़ते हैं और अपने दोस्तों के साथ मजे करते हैं सेलिबरेट करने के लिए दीपावली सबसे अच्छा त्योहार है और हम सबको दीपावली पसंद है मुझे भी और सबको दीपावली बहुती जादा पसंद है सो इसी तरह बच्चों आपको एक टॉपिक दिया जाएगा आपको टॉपिक का पैरेग्राफ का टॉपिक लिखना है यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर टॉपिक लिखना है मैंने जैसे लिखा माई पेवरेट फेस्टिवल आपको टॉपिक दिया जाएगा आप टॉपिक यहाँ पर लिखेगा सबसे पहले उसके बाद आप उस टोपिक के ऊपर एक छोटा सा पैरग्राफ दस बारा लाइन का लिखिएगा 5 मार्क्स का होगा यह पैरेग्राफ रायटिंग आप सबसे पहले टोपिक का नाम लिखिएगा और फिर पैरेग्राफ शुरू करना दस से बारा लाइन आप लिखिएगा टॉपिक के उपर और अपना पैरेग्राफ कम्प्लीट करिएगा दस से बारा लाइन में आप छोटा सा पैरेग्राफ लिखिएगा सबसे पहले आप topic लिखना topic लिखना भूलना मत बच्चो topic जरूरी है इसलिए आप पहले topic लिखना उसके बाद paragraph लिखना छोटा सा 10-12 line का आप paragraph लिखना ओके all of you write the paragraph in your homework copy all of you do the paragraph in your homework copy छोटा सा एक paragraph आपको पूछा जाएगा एक्जाम में आपको सबसे पहले topic लिखना है यहाँ पर देखिए मैंने जैसे लिखा है topic my favorite festival उसके बाद आपको छोटा सा paragraph इस तरह लिखना है 10-12 line का आपको एक छोटा सा paragraph topic के उपर लिखना है और complete करना है paragraph को आप सब इस paragraph को अपनी home work copy में लिखेगा इसी तरह एक paragraph आपको पूछा जाएगा एक topic आपको दी जाएगी आप एक्जाम में छोटा सा paragraph 10-12 line का लिखेगा ओके? Thank you